Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और एंजल गाइडेंस फिर से लेकर आई हूँ मैं सभी के लिए। और देखते हैं कि आज क्या मैसेजेस निकल कर आते हैं हम सब के लिए। लेकिन उससे पहले हमारा एक ritual. Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe, thank you मेरे सभी व्यूअर्स को, thank you मेरे सभी सब्सक्राइबर्स को, thank you उन सभी ब्यूटीफुल सोल्स को जो पर डे ये मैसेजेस देखती हैं। एंड डियर फ्रेंड्स, कुछ लोगों के मन में ये सवाल आया है जस्ट अभी, जो ये व्यूअर्स हमारे ये वीडियो देख रहे हैं कि हम ये बाउल क्यों सिंगिंग करते हैं, इस बाउल को क्यों बजाते हैं, इसके पीछे क्या कारण है। तो डियर फ्रेंड्स, जो सबसे पहला कारण है वो यही है कि ये तिब्बतन बाउल है। जब हम इसको सिंग करते हैं, जब हम इसको बजाते हैं, तो इसमें से जो वाइब्रेशन निकलती है, जो वॉइस निकलती है, वो हमारे आसपास के पूरे वातावरण को शुद्ध कर देती है। और जो लोग एंग्जाइटी में होते हैं या किसी वरीज में होते हैं, कुछ उनको प्रॉब्लम होती है मेंटली, तो इससे उनको काफ़ी रिलैक्स मिलता है। और ये जो हमारे स्टोन्स होते हैं, हमारे क्रिस्टल्स होते हैं, उनको क्लेंस करने में भी ये बहुत कारगर होता है। तो डियर फ्रेंड्स, यही एक मेन रीज़न है कि मैं पर डे बाउल सिंगिंग करती हूँ। तो शुरू करते हैं आज की रीडिंग को, देखते हैं कि आज क्या मैसेजेस निकल कर आते हैं हम सभी के लिए। Thank you divine, thank you angels, thank you. One more card, okay, thank you. Bottom of deck है महादेव शिवा। तो यहाँ पर चार कार्ड निकल कर आए हैं। तो डियर फ्रेंड्स, जो सबसे पहला मैसेज है इस कार्ड से निकल कर आया है वो है माता वृंदा की ये तस्वीर है। और माता वृंदा एक तुलसी है और ये भगवान विष्णु को बहुत प्रिय हैं। और ये एक सिंपल ब्यूटी को प्रेजेंट करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं। अगर आप में से कुछ लोगों को कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं या फिर कुछ को ब्यूटी प्रॉब्लम्स हैं या आपकी चेहरे पर कुछ दाग धब्बे हैं, एक्ने वगैरह कुछ हैं, तो यहाँ पर ये मैसेज निकल कर आ रहा है डिवाइन की तरफ से कि आप जितना हो सके नेचर से जुड़े हुए चीज़ों को यूज़ करिए। नेचर के दिए हुए जो भी उपहार हैं उनको यूज़ करके आप इन तकलीफ़ों से दूर हो सकती हैं। नेचर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद होती हैं, तो उनको प्रयोग करिए, उनको यूज़ करिए और जितना हो सके रिलैक्स रहने की कोशिश करिए, जितना हो सके नेचर के करीब रहने की कोशिश करिए। मॉर्निंग में जल्दी उठिए, थोड़ा सा पक्षियों के चहचहाट को सुनिए, थोड़ा सा बाहर निकलिए। कमरे से बाहर निकलने के लिए भी आपको बोला जा रहा है कि अर्ली मॉर्निंग अपने आप को अंदर ही ना रखें। जैसे ही ये विंटर का सीज़न ख़त्म हो, थोड़ा सा अर्ली मॉर्निंग बाहर निकलें, बाहर की ताज़ी हवा लें, थोड़ा सा बाहर निकलें, अपने आप को आप थोड़ा सा बेटर फील करेंगे, तरोताज़ा फील करेंगे। ऐसा यहाँ पर माँ का ये संदेश आ रहा है, ये मैसेज निकल कर आ रहा है। अगला जो मैसेज है वो है कामदेव, तो gods, the gods of love. तो यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो किसी से सच्चा प्यार करते हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या फिर डीप सोलमेट जर्नी में हैं और आप लोग मिलना चाह रहे हैं अपने पर्सन से। बहुत दिनों से आपको क्रेविंग है कि वो आपसे मिलें आके। तो डियर फ्रेंड्स, ये कार्ड बता रहा है कि बहुत जल्द आप लोगों का रीयूनियन होने वाला है। आप लोग एक दूसरे से मिलेंगे, एक दूसरे के साथ बहुत हैप्पी टाइम स्पेंड करेंगे और हो सकता है कि आपके कुछ अंतरंग क्षण भी हों जो आप लोग एक दूसरे के साथ व्यतीत करो, एक दूसरे के साथ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे आप। अगला कार्ड है मत्स्य, द फिश अवतार। तो यहाँ पर भगवान विष्णु जी का ये मैसेज है कि भगवान विष्णु जी ने बहुत सारे अवतार लिए हैं और वो सिर्फ और सिर्फ धरती को अपलिफ्ट करने के लिए लिए हैं, मानवता की रक्षा करने के लिए लिए हैं। तो डियर फ्रेंड्स, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए भगवान का यही संदेश है कि आप स्वच्छ मन से, पवित्र मन से भगवान के पद चिन्हों पर आगे बढ़ते रहिए। भगवान को वही लोग बहुत प्रिय होते हैं जो सीधे सच्चे होते हैं, जिनका दिल साफ होता है, जो इंसानियत की रक्षा करने के लिए धरती पर आते हैं, जो लोगों की मदद करते हैं, जो लोग दूसरों के साथ दिल से छल कपट नहीं करते हैं, वो भगवान को बहुत प्रिय हैं। और दूसरा जो मैसेज निकल कर आ रहा है वो बहुत से लोगों के लिए ये आ रहा है कि आपके बिजनेस में, फाइनेंसेस में बहुत ज़्यादा बरकत आने वाली है। अगर आपको हाल फिलहाल मछलियाँ दिखाई दे रही हैं किसी एक्वेरियम में, किसी के घर पे, रास्ते में निकलते हुए कहीं, या फिर आपको सपने में दिख रही है या फिर कहीं मोबाइल पर दिख रही है, तो डियर फ्रेंड्स इसका मतलब ये है कि आपकी लाइफ में बहुत सारा पैसा आने वाला है, बहुत सारा अबंडेंस आने वाला है। रेडी हो जाइए खुशियों को समेटने के लिए, खुशियों को अपने घर में वेलकम करने के लिए, क्योंकि आपके पास प्रॉस्पेरिटी आ रही है, अबंडेंस आ रहा है, मनी आ रही है। अगला मैसेज है गरुड़ देव जी का, कैरियर ऑफ विष्णु। तो ये भगवान विष्णु जी के कैरियर थे, मतलब उनका वाहन थे गरुड़ देव जी। और इनकी ये खासियत होती है कि ये कभी भी अपना टाइम बेवजह व्यर्थ नहीं करते हैं। जैसे कि अक्सर ये होता है कि जो ईगल होता है, गरुड़ होता है, वो बहुत ऊंचाई तक उड़ान भर लेता है और उसके आसपास ऐसे लोग होते हैं, या फिर ये कहें कि जैसे क्रो है तो वो अक्सर गरुड़ की गर्दन पर बैठता है और उसको नोचता है, उसके पंखों को नोचता है, गर, गर्दन पर वार करता है, लेकिन वो शांत होकर उड़ता रहता है, उड़ता रहता है। हालांकि उसको दर्द होता है, पेन होता है, लेकिन वो कंटिन्यू ऊपर उड़ान भरता रहता है। और जब वो ऐसी स्टेज पर पहुंच जाता है जहां पर कौए को सांस लेना दूभर हो जाता है, ऑक्सीजन नहीं होती है, वहाँ से वो कौए को नीचे गिरा देता है, क्योंकि वो अपने उस जोन में पहुंच जाता है जो उनके लिए सेफ़ है। क्योंकि गरुड़ को या ईगल को ये कैपेसिटी होती है कि वो ऐसी जगह पर भी ऑक्सीजन ले सकते हैं, बहुत ऊपर की इसमें स्पेस पर जहाँ बादल होते हैं वहाँ पर भी इनको जीवित रहने की क्षमता होती है। लेकिन कौए, चिड़िया ये बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर नहीं उड़ पाते हैं। तो आप लोगों के लिए जो मैसेज निकल कर आ रहा है वो यही है कि लोगों की बिचिंग पर ध्यान ना दें, लोगों पर ध्यान ना दें, वो क्या कह रहे हैं। हो सकता है कि आप कोई बिजनेस करने वाले हों, कोई काम करने वाले हों, या आपने कोई अपना अलग कैरियर चुना हो जो सबसे डिफरेंट हो, और लोग आपको समझाइश दे रहे हों कि ये नहीं चलेगा, ये ऐसा होगा या वैसा होगा। तो गॉड का ये आपके लिए मैसेज है कि उनकी बातों पर ध्यान ना देकर अपने कार्य पर लगे रहिए और एक दिन आप वो सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर पहुँचेंगे, उस शिखर पर पहुँचेंगे जहाँ ये लोग जो आपको पीछे धकेल रहे हैं, आपको समझा रहे हैं, आपकी बिचिंग कर रहे हैं, बैक बाइटिंग कर रहे हैं, यही आपको झुककर सलाम करेंगे, यही आके <clears throat> आपको शाबाशी देंगे और आपसे प्रेरणा लेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी आज की रीडिंग डिवाइन की ओर से मैसेजेस आप लोगों के लिए। आई होप कि ये मैसेज आपको पसंद आए हों। पसंद आए तो क्या करना है सबको, तो dear friends like share subscribe जरूर करिएगा। और आज मकर संक्रांति की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। सभी के लिए पर्व बहुत मंगलमय हो। इन्हीं शुभेच्छु शुभकामनाओं के साथ मैं यहीं पर रीडिंग को बंद करती हूँ। थैंक यू अपना कीमती समय देने के लिए। Thank you so much for watching.